प्रकाश एक ऊर्जा है। जब हम हैंड्रिल से छिद्र बनाते हैं, तब हम एक प्रकार की ऊर्जा का ही इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण वस्तुएँ हिलती हैं। इसे यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। जब हम ड्रम बजाते हैं, तब ऊर्जा का ही एक और प्रकार निर्माण होता है, उसे ध्वनि ऊर्जा कहते हैं। जब हम पटाखे जलाते हैं, तब उनसे ध्वनि, उष्णता और प्रकाश ऊर्जा नामक तीन प्रकार की ऊर्जाओं का निर्माण होता है। जब हम दिया सलाई जलाते हैं, तब ध्वनि ऊर्जा के साथ साथ उष्णता और प्रकाश का भी निर्माण होता है। मोमबत्ती जलाने से उष्णता और प्रकाश निर्माण होता है। जब आप फ्लैशलाइट चालू करते हैं, तब विद्युत ऊर्जा का प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। हम कानों से ध्वनि सुनते हैं। उष्णता की ऊर्जा हम नसों या तंत्रिकाओं द्वारा अनुभव कर सकते हैं। हमारे आसपास की वस्तुओं को हम प्रकाश की ऊर्जा से और अपनी आँखों के माध्यम से देख सकते हैं, जैसे सूरज या फिलामेंट बल्ब। हर दिन जब सूरज उगता है, तब आसमान प्रकाशमान हो जाता है और हम देख पाते हैं। यदि हमने अंधेरे कमरे में लाइट बल्ब जलाया, तभी हम वस्तुओं को देख पाते हैं। प्रकाश के बिना हमारी दुनिया और जीवन अंधकारमय बन जाएँगे। जब लोग प्रकाश के बारे में बात करते हैं, तब उनका अर्थ प्राय मानव द्वारा देखे जाने वाला प्रकाश यही होता है। तथापि प्रकाश के कुछ और भी प्रकार हैं जो मानव नहीं देख पाता। वे सभी प्रकाश सही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम अर्थात विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम का निर्माण करते हैं। इसके बारे में अधिक जानकारी आपको उच्च कक्षाओं में प्राप्त होने वाली है। हम ये जूतों का खाली डिब्बा लेंगे। उसके एक और छोटा सा छेद है। हम ऊपरी और और एक बड़ा सा छेद बनाएँगे।
हम इस बक्से में प्लास्टिक की टोपी, शार्पनर, इरेजर और सिक्का आदि वस्तुएँ रखेंगे। मोटे गत्ते से या कार्डशीट से हम इस छेद को ढक लेंगे। क्या इस छोटे छिद्र के द्वारा आप बक्से में जो चीज़ें हैं उन्हें देख सकते हैं? हम कुछ नहीं देख सकते, अंदर पूर्णतया अंधेरा है। अब हम ये मोटा सा गत्ता धीरे धीरे एक और सरकाएँगे जिससे बाहर का प्रकाश अंदर आ सके। अब बक्से में अधिक प्रकाश होने के कारण हम वस्तुएँ देख सकते हैं। यही क्रियाकलाप हम अलग-अलग वस्तुओं को लेकर भी कर सकते हैं। क्या किसी वस्तु के रंग के कारण कोई फर्क पड़ सकता है? आपका निरीक्षण इस सारणी में लिखिए। जब वस्तुओं से प्रकाश परावर्तित होकर हमारी आँखों में जाता है, तब हम वे वस्तुएँ देख सकते हैं। जब कोई वस्तु प्रकाश के कारण चमकती है, तब हम उसे देख सकते हैं। यह प्रकाश सूरज से अथवा बल्ब, फ्लैशलाइट अथवा मोमबत्ती आदि किसी का भी हो सकता है। हम अंधेरे कमरे में वस्तुएँ देख नहीं पाते, क्योंकि हमारी आँखों में परावर्तित होने के लिए वहाँ प्रकाश ही नहीं होता। जब कोई वस्तु जल उठती है, तब वह उष्णता के साथ-साथ प्रकाश देती है। इसे ही हम इनकैंडेसेंट लाइट अर्थात तापदीप्त प्रकाश कहते हैं। सूर्य प्रकाश इस प्रकार का ही तापदीप्त प्रकाश है। दूसरे प्रकार का तापदीप्त प्रकाश अर्थात बिजली। तूफान के समय जब बिजली गरजती है, तब प्रकाश की लपटें तिरछे आड़े तरीके से आसमान में फैलती हैं। बिजली कुछ क्षण के लिए ही सही, लेकिन बहुत चमकीला प्रकाश देती है। इस बल्ब में फिलामेंट होता है और जब विद्युत इसके आर पार जाती है, तब ये चमकता है और गर्म हो जाता है। इसे ही हम तापदीप्त प्रकाश बल्ब कहते हैं। ये फ्लोरेसेंट प्रकाश बल्ब गैस से भरा होता है। इसमें से होकर जब विद्युत बहती है, तब गैस के कारण नलिका के अंदर वाले भाग में जो रसायन होता है वो चमकता है। नियॉन दिए में भी गैस का प्रयोग किया जाता है। कुछ गैसों में से होकर जब विद्युत जाती है तब रंगीन प्रकाश दिखाई देता है। विद्युत या बिजली से पहले रोशनी के लिए लोग मोमबत्तियां, जलती मशाल और तेल के दियों का इस्तेमाल करते थे। जब ईंधन जलता था तब प्रकाश मिलता था। प्रकाश का रंग ज्वलनशील पदार्थों पर निर्भर होता है।
माचिस की ज्वाला पीली होती है, स्टोव की ज्वाला नीली रहती है। विविध रंगों का प्रकाश निर्माण करने के लिए पटाखे अनेक अलग-अलग रसायनों से और धातुओं से बनाए जाते हैं। हमने प्रकाश के अनेक स्रोत देखे। क्या अब आप प्रकाश के प्राकृतिक और कृत्रिम स्रोत पहचान सकेंगे? कुछ वस्तुएँ बिना उष्णता प्रकाश देती हैं, उसे ल्यूमिनेसेंट अर्थात संदीप्ति प्रकाश कहते हैं। ये प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा तैयार होता है, जैसे जेलीफिश, ग्लोवर्म्स और जुगनू। इनके शरीर के रसायनों का प्रयोग करते हुए संदीप्ति प्रकाश बनाया जाता है। वे इस प्रकाश का इस्तेमाल अंधेरे में अपने साथी को आकृष्ट करने के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए गहरे पानी की सागरी मछलियाँ। जब प्राणियों में ल्यूमिनेसेंट अर्थात संदीप्ति प्रकाश आता है, तब उसे बायोल्यूमिनेसेंस अर्थात जीवादीप्ति कहते हैं। सारांश, हमने ऊर्जा के अनेक प्रकारों पर चर्चा की। प्रकाश ये ऊर्जा का एक प्रकार है। हम हमारी आँखों के माध्यम से और प्रकाश ऊर्जा की मदद से आसपास की वस्तुएँ देख सकते हैं। प्रकाश के बिना हमारा जगत अंधकारमय होता है। प्रकाश अनेक स्रोतों से मिलता है, जैसे सूरज या फिर फिलामेंट बल्ब। जब कुछ जलता है तब गर्म होता है, तब वह उष्णता और प्रकाश देता है। हम इसे तापदीप्त प्रकाश कहते हैं। कुछ वस्तुएँ उष्णता के बिना प्रकाश देती हैं, उन्हें हम संदीप्त प्रकाश कहते हैं। कृति, आप अपने दोस्तों से चर्चा कीजिए और अपने आसपास जो प्रकाश युक्त वस्तुएँ हैं और ज्योतिहीन वस्तुएँ हैं उनकी सूची बनाइए।